दोस्तों देश भक्ति दिखाने के मौके बहुत कम मिलते हैं ज़रूरी नहीं है कि हर किसी को हाथ में बंदूक लेकर बॉर्डर पर भीजा जाए देश की रक्षा करने के लिए कई बार हम देश के अंदर रहकर भी देश को सुरक्षित कर सकते हैं और अपने देश भक्ति का प्रमान दे सकते हैं आज डेश में जो एक बहुत बड़ी समस्या आनखडी होई है और पूरा देश इस समस्या से जूज रहा है ऐसे में आपको अपने देश भक्ती को रिखाना है कैसे घर में रहकर यदि आप देश भक्त हैं आप इस देश से प्यार करते हैं अपने परिवार से प्यार करते हैं पूरे भारत से प्यार करते हैं तो आप घर में रहिए सुरक्षित रहिए इस बात की गंभीरता को समझिये आपके घर के बाहर निकाला हुआ एक भी कदम पूरे देश को खतरे में डाल सकता है प्रधान मंत्री जी ने भी यही बात कही है बार बार कहा है कि घर पर ही रही है लेकिन उसके बावजूद कई लोग बाहर घूम रहे हैं पुलिस वालों की गारी आती है तो घर में चुप जाते हैं गारी चली जाती है तो वापिस बाहर निकल के क्रिकेट खेलने लगते हैं महिलाए बाहर बैट कर बात्चीत कर रही हैं लोग घरों में मिलना जुलना कर रहे हैं ये छुट्टिया नहीं चल रही है ये बहुत बड़ी समस्या है इस बात की गंभीरता को समझिए इटली से जर्मनी से लोग वीडियो बना कर भेज रहे हैं कि प्लीज हमने जो गलती की वो आप मत कीजिए आये दिन इसके मरीजों की संख्या बढ़ती चली जा रही है और आने वाले समय में ये कितना बड़ा रूप ले लेगी कितना विक्राल होगा वो दृष्ष हम सोज भी नहीं सकते प्लीज इस देश को बचाईए इस देश को आपकी देश भक्ती की जरूरत है यदि आप इस देश से प्यार करते हैं अपने परिवार से प्यार करते हैं तो प्लीज घर पर रुकिए बिना सबजी खाए रह लीजे कुछ दिन कुछ दिन मिल्क नहीं मिलेगा तो कोई फरक नहीं पड़ जाएगा कुछ दिन कुछ सबजिया नहीं खाएंगे फल नहीं खाएंगे तो आपकी जान नहीं जाएगी लेकिन अगर बाहर निकल गए तो आपकी जान को भी खत्रा है और आपके परिवार वालों को भी खत्रा है और ना किवल आपके परिवार को बलकि उससे आप आपके पड़ोशियों को भी एफेक्ट करेंगे प्लीज इस बात को समझे और लोगों को समझाईए कोई अगर आपके घर मिलने आता है तो उसे कहिए कि दूर रहें घर पर रहें सुरक्षित रहें यह समस्या जब खत्म हो जाएगी तब हम कर लेंगे मिलना जुलना कर लेंगे पार्टी अभी घर पर रुखें